Hey guys welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आइडेंटिफायर के बारे में। तो आइडेंटिफायर के हम रूल्स पढ़ेंगे, रूल्स ऑफ सम identifiers, ठीक है। तो identifiers के रूल पढ़ने से पहले हम थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं कि आइडेंटिफायर होता क्या है, ठीक है। तो आइडेंटिफायर के पहले मैं आपको मीनिंग बता देता हूँ। तो मीनिंग होता है इसका, इट इज़ ए नेम. ये किसी किसी भी टाइप का एक नेम होता है, ठीक है। अब ये नेम कौन सा हो सकता है? वेरिएबल का हो सकता है। वेरिएबल का जब हम कोई भी वेरिएबल बनाते हैं, जैसे वेरिएबल का कोई भी नाम दे दिया मैंने, तो वो जो भी नाम देता हूँ मैं वेरिएबल का, वो क्या होता है, एक आइडेंटिफायर होता है। उसके बाद अगर मैं कोई भी मेथड बनाता हूँ, मेथड का हम कोई भी कोई ना कोई नेम देते हैं ना, तो वो जो नेम देता हूँ ना मैं, वो भी एक आइडेंटिफायर ही होता है। उसके बाद क्लास, अगर हमने क्लास कोई भी बनाई है और क्लास का नाम हम जो भी देते हैं तो उसको भी, वो भी क्या होता है, आइडेंटिफायर होता है। तो आइडेंटिफायर क्या होता है? वेरिएबल का नेम, मेथड का नेम और क्लास का नेम। तो ये तीनों क्या होते हैं, जिनको हम नेम देते हैं तो वो क्या होता है, आइडेंटिफायर होता है। अगर हमने वेरिएबल का नेम देते तो हम उसको उस नेम से आइडेंटिफाई करेंगे उस वेरिएबल को। अगर हमने मेथड का नेम दे दिया तो हम जब उस मेथड को कॉल करेंगे तो उसके आइडेंटिफायर के थ्रू ही करेंगे, उस आइडेंटिफायर के थ्रू हम उस मेथड को कॉल करेंगे। और जब हमने कोई क्लास का नेम दिया है तो हम उस क्लास के आइडेंटिफायर के थ्रू ही उसको इनहेरिटेंस करेंगे, ठीक है। तो आइडेंटिफायर का रोल सब जगह होता है। उसके बाद होता है इंटरफेस नेम। जब हमने कोई इंटरफेस क्लास बनाई है तो इंटरफेस का मैंने जो भी नेम दिया ना, तो वो होता है अपना आइडेंटिफायर, ठीक है। तो आइडेंटिफायर का रोल सब जगह होता है। अगर आपने कोई भी प्रोग्राम बनाना है तो सब जगह आइडेंटिफायर का यूज़ होएगा। नेक्स्ट देखो, इसका एक एग्जांपल देख लो आइडेंटिफायर का। यहाँ पे देखो, जैसे मैंने एक क्लास, अभी जैसे मैंने आपको बताया था कि क्लास का नेम जो होता है वो आइडेंटिफायर होता है। दे, देखो मैंने क्लास बनाई है सैंपल, तो सैंपल क्लास सैंपल नाम की एक क्लास बनाई है, तो सैंपल क्या है यहाँ पे, एक आइडेंटिफायर है। उसके बाद हमने ये मेन मेथड बनाया, उसके उसके अंदर मैंने एक वेरिएबल बनाया int x equal to twenty two. तो x की वैल्यू ट्वेंटी टू डाली है, तो x यहाँ पे क्या है, एक वेरिएबल का नेम है ना, तो यही नेम क्या होता है, आइडेंटिफायर होता है। उसके बाद जो मेन मेथड में हमने वॉइड मेन लगाया, वॉइड मेन भी क्या होता है, एक आइडेंटिफायर होता है। उसके बाद स्ट्रिंग भी आइडेंटिफायर और आर्गूमेंट भी आइडेंटिफायर। और ये जो वॉइड होता है ये होता है एक डेटा टाइप, रिटर्न टाइप, ये होता है रिटर्न टाइप, ठीक है। अब देखो ये एक और मैं एग्जांपल दे दूँ आपको, जैसे इंट मार्क्स, तो ये एक वेरिएबल बनाया है, इंट नाम का डेटा टाइप है और यहाँ पे मैंने इसका वेरिएबल बनाया है मार्क्स, तो ये मार्क्स क्या है, आइडेंटिफायर है, ठीक है। अब नेक्स्ट एक और एग्जांपल देख लो, यहाँ पे मैंने क्लास बनाई फर्स्ट प्रोग्राम, क्लास का नाम रखा फर्स्ट प्रोग्राम, तो फर्स्ट प्रोग्राम क्या है, एक आइडेंटिफायर है। उसके बाद public static void main, main method बनाया मैंने और इसमें मेन मेथड में मेन क्या है, आइडेंटिफायर है। स्ट्रिंग आर्गूमेंट क्या है, आइडेंटिफायर है, ठीक है।
उसके बाद system dot out dot print L में आउट और प्रिंट एल क्या एक आइडेंटिफायर है, ठीक है। तो ये मैंने एक सिंपल वे में आपको समझाना था कि एग्जांपल देके समझाना था कि कौन से कौन से आइडेंटिफायर होते हैं और कहाँ कहाँ पे इनका यूज़ होता है। तो अब आप जब भी प्रोग्राम बनाओगे तो आप जब भी coding करोगे तो आपको पता लग जाएगा कि कौन सी चीज़ आइडेंटिफायर है और कहाँ कहाँ पे इसका यूज़ हो रहा है, ठीक है। अब सबसे बड़ी बात जो हमारे आज वीडियो का टॉपिक है कि रूल्स ऑफ आइडेंटिफायर। तो हमने रूल्स देखने की आइडेंटिफायर को यूज़ करते टाइम कौन से कौन से रूल्स को फॉलो करना होता है, ठीक है। तो ये मेन होता है, अगर इनको फॉलो नहीं करें हम अच्छी तरह तो आइडेंटिफायर में एरर आ सकती है यूज़ करते टाइम, ठीक है। तो हमारे प्रोग्राम में एरर आ सकती है, तो उससे पहले हमको रूल पढ़ना चाहिए। तो रूल क्या है इसका, फर्स्ट रूल देखो, blank space are not allowed. तो जब भी हम आइडेंटिफाई जब भी हम आइडेंटिफायर का यूज़ करें तो आइडेंटिफायर के बीच में कभी भी ब्लैंक स्पेस नहीं आनी चाहिए। जैसे यहाँ पे आ रही है, देखो मैंने इंट इंट डेटा टाइप लिया और यहाँ पे वेरिएबल का नेम लिखा, यहाँ पे मतलब कि आइडेंटिफायर बनाया इक्वल टू टेन। तो आइडेंटिफायर के बीच में कभी ए बी सी ये इकट्ठा होना चाहिए ना, बट बीच में एक स्पेस आ गई है, तो ब्लैंक स्पेस अलाउड नहीं होती आइडेंटिफायर के अंदर, ठीक है। तो फर्स्ट रूल ये है। सेकंड रूल देखो, अंडरस्कोर एंड डॉलर अलाउड। तो अंडरस्कोर एंड डॉलर अलाउड होता है, तो अगर हमने आइडेंटिफायर यूज़ करें तो यहाँ पे हम अंडरस्कोर भी लगा सकते हैं इसके बीच में, और, और हम यहाँ पे डॉलर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आइडेंटिफायर में अंडरस्कोर और डॉलर का यूज़ कर सकते हैं हम, ठीक है। नेक्स्ट देखो, integer value can't use first. जब भी हम आइडेंटिफायर बनाते हैं तो इंटीजर वैल्यू को हम सबसे आगे नहीं लगा सकते। हाँ, आप बाद में लगा सकते हो या लास्ट में लगा सकते हो, बट पहला जो डिजिट होता है वहाँ पे हमने इंटीजर नहीं यूज़ करना होता, वहाँ पे हमने अल्फ़ाबेट ही यूज़ करना होता है। तो ये भी एक रूल है आइडेंटिफायर का। नेक्स्ट रूल देखो, reserved word can't be use. अब रिजर्व्ड वर्ड कौन से होते हैं, जैसे पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड, ये सब रिजर्व्ड वर्ड है, तो ये हम अपने आइडेंटिफायर में यूज़ नहीं कर सकते। जब भी हम देखो वेरिएबल बना रहा हूँ मैं इंट ए इक्वल टू टेन, तो पब्लिक इसके साथ नहीं लगा सकता, ना पब्लिक लगा सकता, ना प्राइवेट, ना प्रोटेक्टेड, ये सब मैं इसके साथ नहीं लगा सकता, ठीक है। तो ये थे रूल, रूल्स ऑफ आइडेंटिफायर। तो आइडेंटिफायर के जब भी आप यूज़ करोगे, वैसे तो इसका यूज़ हर जगह होता है, आप मेथड में यूज़ करोगे, क्लास में यूज़ करोगे, ठीक है, इंटरफेस में यूज़ करोगे, तो सब जगह इसका यूज़ होता है। बट हमको यूज़ करने से पहले इनके रूल्स पता होना चाहिए कि किस किस वे में हम आइडेंटिफायर बना सकते हैं। मतलब कि किसी भी अगर मेथड का नाम देना है, क्लास का नाम देना है, तो किस किस वे में हम उसका नाम बना सकते हैं, तो ये सारे रूल हमको पता होना चाहिए फ्रेंड्स, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आप नए हो चैनल पर तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अगर ऑलरेडी सब्सक्राइब कर रखा है तो प्लीज़ बेल आइकन को, बेल आइकन को दबा देना, सो that कि आने वाली लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे, ठीक है फ्रेंड्स। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then thank you so much.